शिक्षा के संकुल तो अने को देखे होंगे आपने लेकिन बच्चों के स्रवंगिट विकासे तुसंचालन करने वाले विद्याले हजारों में कोई एक ही होता है गोरकपुर जिले के धन्यवाटिकर में स्थापित माधो पॉब्लिक स्कुल बच्चों में भूख आया मी प्रतिबा संपादन करने के लिए मत्तो पर्म भूमिगा दिबारा है इस सिक्षा संद्वें सामान सिक्षा के साथ टेकनोलोजी और विद्यान का संचोधन भी दिखाया जाता है तो कला और खेल कूच से सुस्त जीवन का पाट भी बढ़ाया जाता है तो कि इसमें हम रोबोटिक्स पढ़ा रहा है क्योंकि इस जमाने में हम हर एक जगह पर किया है हम एक्ट्रानिक्स पर यूज हो रहा है तो हम ऐसा रोबोट बनाते हैं हमारे क्लास जो है क्लास पोर्स देले कि इंट्रक्त के बच्चे इसे इंवाल है छोटी छोटी बच्चे ऐसा एक्ट्विटी और ऐसा प्रोजेक्ट तयार करते हैं जिसको देख के बहुत खुसी होता है और इस एरिये में पहला एक आसे इस्ट्री तो इसमें आप बच्चों को नएने अनुस अनुस अन्धान के वारे में बिश्चा क्या जिसे हमारे बनाते हैं कि अगर कोई अन्धा आदमी जा रहा है रास्ते में कुछ पढ़ गया तो हां संपर्क आने पर उसमें बजर का आवाज आएगा जिससे उनको पता चलेगा कि आगे हमारे कुछ है कोई भी चीज है लडियार प्रोजेक्ट है एक हमारा जिसमें किया है कि हमारे र इंटीरियर एरिया में है लेकिन हमारे बच्चे सहर के बच्चों से किसी मामलों में कम नहीं है और रही बात मेरी तो मेरी तो हमेशा यह रहती है कि मैं जैसा कि माना जाता है कि हिंदी हमारी मात्रिवासा है मुझे हिंदी से बबगत प्रेम है ऐसा नहीं मैं कहती है कि कि का कर दो तरफ से कोई विशेश उल्ले का कि आपके चाहेंगे तरफ से कोई जाएंगे प्रबंधन विशार हैं वार्वारी वीड्याले का बहुत अच्छा है वह बहुत अच्छा से ने चुछ को घरती है वह वो कहीं कहीं गरामीड में कुछ नो कुछ तुस्त चूप हो यह जाती है आप बारे में बच्चों से ही अच्छे कर आते हैं जिसमें हम लोग तरह तरह के बच्चों को संस्क्रत के श्लोग और सारी नौ दुरगा के बारे में हम बच्चों से ही एक्स्प्रेंड कराते हैं कि किसी भी फिल्ड में हम अच्छा कर सकते हैं और बहुत ही उनका एक आदर सोच है कि समाज का विकास सरवांगीड विकास तभी हो सकता है जब हम सारीरिक और मांसी दोनों रूप से हम बच्चों को समान उसर दें और यही उद्देश सिच्छा का जो आदमी सिच्छा है उसम में खेल कोधिक महत्तों दिया गया जो हमारे सबस्वी प्रहमंत्र जी ने जो सत्रह थारे में पहले बार खेले उंडिया प्रोग्राम की शुरुवात की जो अपने आप में बेसिक्स लिए हायर तक जाता है जो ब्लाक अस्तरफ है तैसीर अस्तर पर जिला अस्तर पर स्टे करते हैं जिस्का हम किलॉस्ट्र करते हैं जो लेबल करते हैं स्ट पहले से ही आट में बहुत जारी जूची है और आट में उनको हमेशा सिखाती रहती हूं आट एंगर बनाने को बताती हूं कि आप कुछ भी चीजे बना सकते हैं बहुत सारी चीजे पेपर से बनाने के लिए होता है अगर बच्चे सब्जेक्ट से हटके भी आर्ट कंपरडि आपने बच्चों को आंगे बढ़ा है उसे इसपयर दिशिप्लीन एंड्लाग में मांकिफ प्रवाइब करने विछ अर्वाईब करेंगे करी ने इसान एकला का थूरा प्रवाइब करों पर णहीं को अगरेंगे। मैं सचेक में लिए पारण पार्णु तूर में सब्सक्रण करेंगें। पिछे में ईपने पर देज़ और लाइब निए ये जो प्रिफाब भरे सिख़ करते हैं मैडम संस्कारों को लेकर किस तरह से बच्चों को करनेट करते कि आज समाज बिवक्त होता चला जा जाया है दूर होता चला जाया है सबसे हम लोग सबसे पर तो अपने से जो बड़े हमसे बड़े जो हमारे घर में रहते हैं पहले उनकी रिस्पेक्ट करना सिखाते हैं कि बच्चे अपने मजर फाजर की और अपने घर में जितने भी बड़े लोग हैं उनका रेगुलर जब स्कूल आए तो वो पैर चुए अपने से बड़े जो भी बोलते हैं सब उनकी बाते माने सब और नए बच्चों को छोटे बच्चों को आप हमारे माध्यम दे क्या जंदिश देना चाहते हैं कि छोटे बच्चे एक माटी के घड़े की तरह होते हैं ठीके हम उनको जैसा सर जिस सांचे में ढालेंगे वो यह बच्चों को अच्छा संसकार के माध्यम से खेलों के माध्यम से और अलग-अलग अक्टिविटी के माध्यम से हम सिक्षा देने का प्रयत्न करते हैं हमारे हां सुनेवजित लैब्स हैं, हमारे हाँ अच्छा प्लेग्राउंड है, अच्छा माहॉल है, जैसा कि सहर के विद्ध्यालों में आपको देखने हो के मिलता है, कि हमारा जो सहर का विद्ध्याल है, वहाँ पर सिख्छा तो मिलती है, लेकिन साथ ही साथ, वहाँ उनका वो अच्छा सा इंवार वी कुट कि अब्लियोर्व दीखिन दिया है ज यहां पर हारियाली यहां पर हमारे बागवानी और अब्लिया सब्लूंक्तोंता है और सब् mierद vaat चांपर भी घर करें जाना है किई पूरा उसर दिया जाता है क्लास 6 से लेकर के 12 तक के सभी बच्चे अपना कुछ ना कुछ साइंस में या प्रोपोटिक्स में अपना अपना प्रोजेक्ट बनाते रहते हैं और हमारे भविस्य के लिए बहुत ही अच्छा एक सुनहोरा आउसर है मेरा यही कहना है कि जैसा कि आप लोगों ने देखा कि आज हमारे मालों में तीन देशी खेल कामरित महस्वा बनाया गया जिसका समापन था बच्चों ने खेल के लिए अपनी जीजान लगा दिये थी और लास्ट में जो हाउस बिनर रहा मेरे हाउस की बच्चों ने मुझे यकिन नहीं था कि वो इतने हाई लेबल पे मैच्चोर अभी से हुचके है वो अपनी जो अपोजिन पार्टी थी सर उनको कहीं सोनोने असास नहीं होने दिया अपनी खुशी सर उनको साथ लेके सलिवरेट किये मुझे देखके बहुत अच्छा रहा क्या बात है तो देखे आपके अंदर बंचों को लेडर बनने के भी कला अच्छी है क्या बच्ची खुद देख लेडर नहीं है सर लीडर्शिप करने के लिए सबसे पहले तो हमें इमानदार होना चाहिए एलो हाउस, ब्लू हाउस, ग्रीम हाउस, रेड हाउस, सारे हाउस के बच्चे मेरे हैं अगर वो जीते के सर तभी हम जीते लिए कहते हैं ना कि सिक्छक का पहचान कभी होगा जब एक विद्यार्थी जो है आगे बढ़के नाम कनाएगा तभी सर टीचर गीनाम करें प्रीम जागे बढ़के लिए जोप्स वेलाद से बढ़के लिएमा करें आग मादो पॉब्लिक स्कूल का जो तीन द्यूसी खेलकूत प्रतियोगिता का गारे करम था वो समाप्त हुआ है तो आए जानते हैं छात्रों को शिक्षा देने वाले उनकी शारीरिक कवायत कराने वाले स्पोर्ट्स के प्रतिनी जो है वो आपका नाम जार मिश्चर अम्बेश कुमार दुबे जी इस स्पोर्ट्स कंपडिशन के लिए इस प्रतियोगिता दिन्दुशी प्रतियोट और किस तरह से आपने संचलित किया मैंने पहले सिक्की स्टार्टिंग से ही सारी टीम को हाउस सब्सक्राइब किया उनकी प्लानिंग की फिर जो बच्चे इंडिविज्वल गेम से बालीवाल में खोखो में डिसकस में साट्फुस में बैट्मिंटन में उसमें सिनियर बिंग जुनियर विंग और प्रैमरी बिंग अलालग कर गए उने डिवाइड किया और उसके करिकरम हुआ तो इसमें मैंने देखा कि discipline को लेकर अनुसासन को लेकर आपने काफी कड़ाई रखी थी तो उसका कितना महत्त्य एक खेल जीवन में अनुसासण ही खेल की आत्मा है अगर जिस खेल में अनुसासन नहीं है वह खेल सफल नहीं होशकता है तो कि अनुसासन ही देंगे चाया वो रूल्स के कार्डिंग हो चाया डिरून दे गेम हो एंपैरिंग का हो बिना इसके बिना हम किसी भी ठेल को उसका जो मुकाम है उसको हम आशिर नहीं कर सकते हैं पर एक अच्छा अमपैर तभी हो सकता है जब अनुसासन के रूप में हर र लबदियां आप बता सकते हैं कि जो कुछ विद्यार थी यहां से कहीं बाहर गए हैं और खिल कुछ नोरों ने नाम उससर्प किया है मेरे रहते हुए मेरे बच्चों ने माधरपरी बच्चों ने मैंने यहां इवेंट कराया था इसके पहले जिसमें खोखो बालीबाल और और बास्केट बाल के लगबथ 20 टीमें आए थी इंटर इस्पूल ूस्पूर्ट कमीश्मन ने कराया था और जिसमें हमारी की बालीबाल में बीनर रही खोखो में बीनर रही और बास्केट बाल में रणर रही हो isके साथ आसा साथ पहल हमून राखिकाइ एले ग diff, आर कि समाज का विकास, सरवांगीड विकास तभी हो सकता है, जब हम सारीरिक और मांसी दोनों रूप से हम बच्चों को समान औसर दें। और यही उद्देश सिच्छा का, जो आजमी सिच्छा है, उसमें सारीरिक क्रियाओं का होना बहुत जुरूरी है, जिससे बच्चों की जो उर्जा है, वह एक सभी तदीक से उसका प्योग कर सके हैं। जो अपने आप में बेसिक्स लिएक हायर टर्ग जाता है, जो ब्लाक अस्तरफ है, तैसीर अस्तरफ पर, जिला अस्तरफ पर, अच्छा है कि, अगले कुछ सालों में आप पूरे देश के लिए, स्टेट के लिए, और राष्ट्य सतर पर, अच्छे की लाड़ी आते खराओं माधो पब्लिक स्कूल बिन्वा डिकर के श्री इंद्रजीत होजाजी से इन्होंने इस स्कूल के स्थापना से लेकर और आज इसके विकास तक इनका क्या योगनान रहा इन्होंने कैसी होजना बना के काम किया है आई हम उस पर चर्चा करते हैं नमस्कार स्कूल आपका आज पूरे गोरगपूर ही नहीं पुरवांचल में एक विशेश स्वरुख बनाता चला जा रहा है तो इसके बीचे क्या रहा है सबसे पहले तो हम आपको धन्यवाद देते हैं आप के निउस चैनल की टीम को धन्यवाद देते हैं कि आप हमको कुछ काने के लिए आउसर दे रहे हैं इसके लिए बहुत दो धन्यवाद आपने जैसा कि पूछा कि इस विद्याले के अस्थापना का क्या उद्देश था इस विद्याले के अस्थापना का उद्देश था कि यहां पर जो ग्रामी रंचल के बच्चे में जो प्रतिभा है उनको निखाना और जो गाउं से पढ़ाएं था सहर के दरब उसको कुछ प्रयास करके रोपना हर गार्डियन उद्द के पास सामर्थ हो सकती नहीं है कि वो सहर में जाकर के इतने महंगाई में वो सिच्छा अर्जित कर सके तो मेरे मन में बात आईगी कुछ हैं पर अपने लों के बीच में जगा पर हम बच्चों की स्कील को लेकर के एक स्थापना प्रयास किये और आज ये 16 साल पूरा हो गया अप्रयाइट से 17 साल शुदू होता है तो यहना पर आपको की एक खासिय दिये रही है कि स्कूल में शिक्षा के अलावा जो एगुलर एजुकेशन होता है उसके अलावा दूसरे के एक्टिविटिस पी आप बच्चों को प्रोसाइड करते है दूसरी एक्टिविटी एनीफिंग जो सीब्यासी के एकाडिन हम लों को गाइड दिया जाता है सारी एक्टिविटियां हम लोग फालो कराते हैं पढ़ाई के साथ साथ एक्टिविटी पर बहुत फोकस किया जाता है बच्चों के अंदर जो ग्रोथ होता है वो एक्टि चोटी चोटी एक्टिवीटियां हैं, बच्चे करते हैं, एलकेजी से ले करके वो सीनियर क्लास करके, अभी रिसेंटरी एक बहुत बड़ा आयोजन खेल का हुआ है, इसमें आप इन लोगों के साथ पर्टिसिपेट की हैं, तो इसी माध्यम से हमारा पूरा प्रयास रहता है की बच्चों के अंदर, 100% उनको एजुकेशन सर्वांदरी विक्कास के साथ साथ देने का प्यास करते हैं, टेक्निकली एजुकेशन हो गया, खेल हो गया, लेकिन उसके साथ हमारे सानातन धर्म, और एक अपनी स्नस्कृति को बचाय रखना और उसकी संभृति के लिए है कि सिच्छा के साथ संस्कार, संस्कार के साथ ही जो सिच्छा हम अर्जित करेंगे, वो हमारे जीवन परियंद काम करेगी, सिच्छा निवार है लेकिन संस्कार के साथ ही, तो संस्कार से जोड़ी बहुत कुछीन हैं जो अपने स्कूल में कन्या पूजन के माध्यम से उनके अंदर वो भाव जालते हैं कि जो हमारी सनातन रीतियां हैं उसको अपने आचरण में फालो करें सुबह उठ करके सबसे बारे पृत्री माता का नमस्कार करें अपने माता-पिता का पैर चुमें और अपने स्रेष्ट जनों का वो नमस्कार करने के बाद अपने गुरू जनों का और विद्याले में वो फिर आते हैं और इस क्रम में मैं देखता हूं कि बच्चों के अंदर बहुत ही अच्छे संस्कार हैं और बहुत सारे अतीथी यहां आते हैं और इसका वो प्रसंसा भी करते हैं पुब्लिक स्कूल एक आपका ड्रीम प्लान है, जिसको आप आगे बढ़ाना चाहते हैं, इस सरस्थान को अगले दस साल बाद अब कहा देखना चाहते हैं। यह बात और हम बताना चाहेंगे आपको, जो बच्चे पैदा होते हैं, तो वो चलना कहां से सीखते हैं, बोलना कहां से सीखते हैं, और खाना कहां से सीखते हैं। जब बच्चे छोटे होते हैं, तो वो देख के सीखते हैं, कि हमारे आसपास जो परिवेस हैं, वो देखते हैं, कि वो अभ्यास में आ जाता है, वो चलने लगते हैं। हम बच्चे ही जो परिवार का कल्चर है देख करके वो खाने के लिए सीखते हैं घर में बाताबरण है बोल चाल का उसको भी सीखते हैं और उसी क्रम में जो है हम अपने परिवार में सारे अब्लवावक से मिरागर रहता है कि आप अपने परिवार में एक अच्छा बाताबर बनाए एक अच्छा माहौर बनाए बच्चे देखे ही सीखते हैं अगर आपके परिवार में अच्छी चीज़ें हैं जो बच्चों को जीवन में अपलाई करती हैं उसको आप प्रयास करें जो आगे चल के मेरा फ्लान है इस विद्यालय को एक सू संस्कृतिक संस्कृत के अनुशार पाठकरम जो है हम उसको फालो कराएंगे अभी हम एक लां कर रहे हैं कि बच्चों को भीटा का कुछी स्लोप का भी प्रेक्टिस कराएं इस पिद्यालय में जिससे उनके जीवन में जो भी बाधाएं हैं जो भी समस्याय आती है खास कर मिलिया दकर के देखेंगे जो इऊगा है क्षोटी चोटी बातों पर वो अग्रेसी हो जाते हैं तो कुछ चीजें हैं कि जो हम अपने सहनातर्नम्ट जो किजें हैं उससे उनको सुवारीक प्रेक्षान कराएं जो एक ऐससे समस्याया उस में जो उनके जीवन में काम आनेव और द्रियों को सिक्षा के साथ में बश्तरेहना विज्यान के साथ में प्रगति करना उपके ताहिए अपनी धर्थी और अपने संस्कार से चूड करें का काम करता है दन्यवाद देते हैं श्री अध्रजी दोजाजी का और हमारी शुख कामना रहेगी कि उनका ये सर्थान दिन पर दिन पर दिन पर दन्यवाद दिन दन्यवाद दिन मैं द्रियोगी पांडे 24 टाइम पिछले तीन दिनों से जारी वार्शित के उनका के समावंगे बाद विद्यार्थियों ने नौ वर्ष के आघास का स्वागत भी अपने विशेश अंदाज में किया बुस्ति अल्डे में 500प दिन पर दिन दिनmee स्वान पर सपे नौ ano का था ग्यास ट्साइब bonito पाल चाहिए का था जिलाद प्रकिया का ऑब एड़ा सकी आप का रसकी आप का ये बोलाद टाया का था लोग जाओा लेशा, शाल जाओ लोग जाओ येट नहीं मोधी जिए जाहिए जाय, विना लूदिक जाहिए, पायी ए में लुझे लिए जाहिए. ये मोधी आलगे जाहिए, ये में लोगे अपड़ाँज झाहिए! येदूस्टिकन लगे पाश जाहिए अपनी विश्रे सिक्षिन विदास में बच्चू की प्रदिभा को निखार्टे के साथ उन्हें अधर्ष नागरिक बनाने का काम करते हैं। जो सो मुचे पुर्वान चल में होई विसाल बने है। करते हैं। करते हैं। करते हैं।